अपनी पीठ थपथपाने का समय नहीं है, अभी आने वाले समय के अंदर इसे और कंट्रोल करने का समय है। कुछ लोग अपने घरों में नहीं रह रहे, उनसे मैं फिर से हाथ जोड़ के विनती करना चाहूँगा कि कहीं ऐसा ना हो कि कुछ लोगों की गलती की वजह से ये ज़्यादा फैल जाए। इस हर एसडीएम की और हर एसीपी की ये पर्सनल ड्यूटी होगी इंश्योर करना कि उनके इलाके के अंदर ये पांचों चीज़ें, सब्जी की दुकानें खुलें और उसमें सब्जियां हों, किराने की दुकानें खुलें और उसमें किराने का सामान हो, राशन की दुकानें खुलें और उसमें राशन हो, दवाइयों की दुकानें खुलें और उसमें दवाइयाँ हों। जब सड़क के ऊपर वो देखते हैं कि कोई दूध वाला दूध लेके जा रहा है और बाई चांस उसके पास पास नहीं है तो उसको अलाउ कर दिया जाए, बिना पास के अलाउ कर दिया जाए। कई सारे फूड होम डिलीवरी वाले जो फूड चेन्स थे उनको अलाउ भी कर दिया गया और वो अपने कर्मचारियों को अगर आईडी कार्ड अपने दे देंगे, इन आइडेंटिटी कार्ड, तो वो आइडेंटिटी कार्ड उनके प्रूफ माने जाएंगे, वो सफिशिएंट होगा। दोपहर के अंदर भीड़ ना लगे दुकानों पे, इसके लिए ये आज निर्णय लिया गया है कि 24 घंटे जो जो दुकानें और जो जो फैक्ट्रियां एसेंशियल सर्विसेज वाली हैं वो 24 घंटे काम करना चाहती हैं तो उन्हें 24 घंटे काम करने दिया जाएगा। एक गलत फहमी ये फैल रही है कि मोहल्ला क्लिनिक सारे बंद किए जा रहे हैं। मोहल्ला क्लिनिक बंद नहीं कर रहे, क्योंकि अगर मोहल्ला क्लिनिक बंद कर दिए तो लोगों को दूर दूर फिर बड़े बड़े अस्पतालों में जाना पड़ेगा। जो जो ऐसे हेल्थ केयर के डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं, पैरामेडिक स्टाफ है, टेक्निकल स्टाफ है, हेल्थ केयर वर्कर्स हैं जो कि सीधे कोरोना के पेशेंट्स के टच में हैं, उनका हम लगातार टेस्ट करवाते रहेंगे।
आज हमारी ये कोर कमेटी की मीटिंग हुई दोबारा, मतलब every day we are meeting. इस मीटिंग में बेसिकली हमने ये डिसाइड डिस्कस किया कि lockdown में फैसिलिटीज़ किस तरीके से जनता तक पहुंचाई जा सकें जो एसेंशियल सर्विसेज की है। मगर सबसे पहले हम ये कहना चाहते हैं कि आज दिल्ली की जनता ने हमारे साथ कोऑपरेट किया और काफ़ी इफ़ेक्टिवली lockdown यहाँ पे अभी तक हो रहा है। कुछ दिक्कतें सामने आई हैं, उसका हल भी निकाला जा रहा है। तो इसलिए कि एसेंशियल सप्लाईज लोगों को मिल सके जल्दी से जल्दी, एक तो हमने सोचा है कि ये जो ऑनलाइन सर्विस प्रोवाइडर्स हैं, जिसको ई कॉमर्स भी बोलते हैं, उन लोगों को अलाउ किया जाए सर्विसेज प्रोवाइड करने के लिए। पुलिस को हिदायत दे दी गई है, पुलिस ने भी अपना ऑर्डर निकाल दिया है। अभी आपको हम नंबर दे भी सक, नाम दे भी सकते हैं उन ई कॉमर्स कंपनीज़ का जिनको पुलिस ने परमिशन दी है। तो इससे काफ़ी कुछ जो एक तबका है सोसाइटी का जिनको की सप्लाई होती है वो एसेंशियल सर्विसेज मिल जाएंगी।
दूसरा हमने सोचा ये है कि हम कह तो रहे हैं एसेंशियल सर्विसेज की सप्लाई के बारे में, लेकिन क्या ग्राउंड लेवल पे सप्लाई स्मूथली चल रही है कि नहीं चल रही है। इसलिए एसडीएम और एसीपी कंसर्न को आज हमने वीडियो कॉन्फ्रेंस के थ्रू साफ साफ इन शब्दों में बोला है कि उनकी ड्यूटी है इंश्योर करना कि एक तो वो दुकानें खुली हों और दूसरी वो दुकानें सप्लाई कर रही हों, उनके पास स्टॉक हो, ये इंश्योर करना उनका काम है, उनको टास्क किया गया है। एक और इम्पोर्टेंट डिसीजन लिया है, पॉलिसी डिसीजन, कि इसलिए कि दिन में बहुत भीड़ ना हो सप्लाई की दुकानों पे, एसेंशियल सर्विसेज की दुकानों पर, हम twenty four by seven essential services की दुकानों को खोलने की इतला देते हैं और जो खोलना चाहे वो कर सकता है, आवश्यक नहीं है, लेकिन जो भी चाहे कि मैं ट्वेंटी फोर बाई सेवन दुकान खोलूँगा जिससे कि दिन में बहुत भीड़ ना हो और शाम को भी लोग आ सकें और आसानी से सामान ले सकें। तो ये सब दो तीन निर्णय हुए हैं, बाकी डिटेल में आपको मुख्यमंत्री जी अब बता देंगे।
सबको नमस्कार। और अभी तक दिल्ली में 36 केस टोटल कोरोना वायरस के हुए हैं। पिछले एक दिन में एक केस और बढ़ा है, कल तक 35 थे, आज 36 केस हुए हैं। इन 36 केसेस में से 26 केसेस उन लोगों के हैं जो विदेशों से आए थे और उन 26 लोगों की वजह से आगे 10 लोगों को और हुआ है। तो फ़िलहाल अभी स्थिति नियंत्रण में है, अभी ये ट्रांसमिट नहीं होने लगा है, अभी तक ये लोगों में बीमारी फैलने नहीं लगी है। तो मैं आप सब लोगों ने, हम सब लोगों ने मिलके, सरकार ने, केंद्र सरकार ने, दिल्ली सरकार ने, पुलिस ने, जनता ने मिलके जो ये कंट्रोल किया है, इसके ये बहुत अच्छा है। लेकिन अभी जैसा मैं हमेशा कहता हूँ, अपनी पीठ थपथपाने का समय नहीं है, अभी आने वाले समय के अंदर इसे और कंट्रोल करने का समय है, क्योंकि दूसरे देशों का एक्सपीरियंस ये दिखाता है कि जब ये फैलने लगता है तो बहुत तेज़ी से फैलता है। इस वक्त मोटे मोटे तौर पे बहुत सारे लोग अब अपने घरों में रह रहे हैं, कुछ लोग अपने घरों में नहीं रह रहे। उनसे मैं फिर से हाथ जोड़ के विनती करना चाहूँगा कि कहीं ऐसा ना हो कि कुछ लोगों की गलती की वजह से ये ज़्यादा फैल जाए। तो सब लोग अपने अपने घरों में ही रहें जब तक कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी ना हो, जब तक कि आपको घर से बाहर दूध, सब्जी, फल लेने के लिए ना निकलना पड़े, अपने घरों में ही रहें। कल से हम लोगों ने पूरी कोशिश जारी की है कि जो लोग एसेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं वो लोग आप तक अपनी, आप तक दूध पहुंच सके, आप तक सब्जियां पहुंच सके, आप तक फ्रूट्स पहुंच सके, किराने का राशन का सामान पहुंच सके, दवाइयां पहुंच सके, इसका हम पूरा प्रयास कर रहे हैं। हम लोगों ने ऐसे लोगों को जो आपको सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, रेडी वाले जो सब्जी लेके आते हैं, किराने की दुकान वाले, आपकी दवाई की दुकान वाले, आपकी दवाई बनाने की फैक्ट्री वाले, उनके कर्मचारी, इन सब लोगों को हमने पास देना, ई पास देना चालू किया है कि आपको हमारे पास आने की ज़रूरत नहीं है। आप 1031 नंबर पे, मैं दोबारा रिपीट कर दूं, 1031 नंबर पे आप अप्लाई कीजिए, आप फ़ोन कीजिए, वहाँ पे आपको बता देंगे कि किस नंबर पे व्हाट्सएप करना है और आपको व्हाट्सएप के ऊपर ही आपका पास आ जाएगा। कल से जितनी एप्लीकेशंस आई थी उनमें बहुत, उनको अपने कई कर्मचारियों के लिए पास की ज़रूरत है, वो भी अप्लाई कर सकते हैं। जैसा भी एलजी साहब ने बताया कि आज दिल्ली के सभी डीएम और डीसीपी और पुलिस कमिश्नर साहब तो यहीं हमारे साथ मौजूद थे और सबके साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ऊपर मीटिंग हुई और उनको ये कहा गया कि lockdown में अभी हम लोगों ने बड़े अच्छे तरीके से लोगों को घर में रहने के लिए तो आ, कहा है, लेकिन अब हमें इस हर एसडीएम की और हर एसीपी की ये पर्सनल ड्यूटी होगी इंश्योर करना कि उनके इलाके के अंदर ये पांचों चीज़ें, सब्जी की दुकानें खुलें और उसमें सब्जियां हों, किराने की दुकानें खुलें और उसमें किराने का सामान हो, राशन की दुकानें खुलें और उसमें राशन हो, दवाइयों की दुकानें खुलें और उसमें दवाइयाँ हों। उसी तरह से हर एक के इलाके के अंदर जितनी फैक्ट्रियाँ ये सामान बनाने की हैं, जितने वेयर हाउसेज हैं, वो भी खुलवाने की और उसमें सामान होने की जिम्मेदारी रेस्पेक्टिव एसडीएम और एसएचओज की की होगी, एसीपीज की होगी, ताकि वो इंश्योर करें। एक ये सभी पुलिस कर्मियों से निवेदन किया गया है कि जब सड़क के ऊपर वो देखते हैं कि कोई दूध वाला दूध लेके जा रहा है और बाई चांस उसके पास पास नहीं है तो उसको अलाउ कर दिया जाए, बिना पास के अलाउ कर दिया जाए। अगर कोई सब्जी लेके जा रहा है और उसके पास पास नहीं है तो उसको अलाउ कर दिया जाए। अगर हम देखते हैं कि जो एसेंशियल सर्विसेज लेने लेने देने वाला व्यक्ति है वो सड़क पे जा रहा है या उसके पास पास नहीं है, दुकान खोल के बैठा है उसके पास पास नहीं है, तो पास देने की प्रक्रिया चलती रहेगी, लेकिन उसको अलाउ कर देना चाहिए। इसके अलावा आज बड़ा निर्णय ये था, जैसा अभी एलजी साहब ने बताया कि कई सारे फूड होम डिलीवरी वाले जो फूड चेन्स थे उनको अलाउ भी कर दिया गया और वो अपने कर्मचारियों को अगर आईडी कार्ड अपने दे देंगे, इन आइडेंटिटी कार्ड, तो वो आइडेंटिटी कार्ड उनके प्रूफ माने जाएंगे, वो सफिशिएंट होगा। दोपहर के अंदर भीड़ ना लगे दुकानों पे, इसके लिए ये आज निर्णय लिया गया है कि 24 घंटे जो जो दुकानें और जो जो फैक्ट्रियां एसेंशियल सर्विसेज वाली हैं वो 24 घंटे काम करना चाहती हैं तो उन्हें 24 घंटे काम करने दिया जाएगा। एक हमारे मोहल्ला क्लिनिक के डॉक्टर हैं जिनको कोरोना पाया गया है और उन्हीं के परिवार में उनकी धर्मपत्नी और उनकी बेटी को भी पाया गया है। ये हमारे लिए दुख की बात है, लेकिन एक गलत फहमी ये फैल रही है कि मोहल्ला क्लिनिक सारे बंद किए जा रहे हैं। मोहल्ला क्लिनिक बंद नहीं कर रहे, क्योंकि अगर मोहल्ला क्लिनिक बंद कर दिए तो लोगों को दूर दूर फिर बड़े बड़े अस्पतालों में जाना पड़ेगा। तो मोहल्ला क्लिनिक जारी रहेंगे, पर वहाँ पे हम पूरी एहतियात बरतेंगे, हमारे डॉक्टर्स भी पूरी एहतियात बरतेंगे, पेशेंट्स के साथ भी पूरी एहतियात बरतेंगे, ताकि सभी लोग, डॉक्टर्स भी सुरक्षित रहें और पेशेंट्स को भी कोरोना ना हो। हम सब लोग, ये एक बड़ी कठिन परिस्थिति है, सब लोग एक दूसरे से सीख रहे हैं। कई सारी और राज्य सरकारें अच्छा काम कर रही हैं, उनसे भी हम लगातार संपर्क में भी हैं और उनसे भी हम सीख रहे हैं और आप सब लोगों का सहयोग चाहिए। इस दौरान कई सारी संस्थाओं ने आगे बढ़ के हमें कहा है कि वो खाने के डिस्ट्रीब्यूशन के लिए हमारी मदद करना चाहते हैं, खाने के पैकेट्स देना चाहते हैं गरीबों को। हम उन सब का धन्यवाद करना चाहते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं और एलजी साहब लगातार डेली हमारी मीटिंग्स होती हैं, सभी कर्मचारियों सभी अधिकारियों के साथ मीटिंग्स होती हैं और हम सब लोग मिलके कोशिश कर रहे हैं कि ये कठिन समय आराम से गुजर जाए। हाँ, जो जो ऐसे हेल्थ केयर के डॉक्टर्स हैं, नर्सेज हैं, पैरामेडिक स्टाफ है, टेक्निकल स्टाफ है, हेल्थ केयर वर्कर्स हैं जो कि सीधे कोरोना के पेशेंट्स के टच में हैं, उनका हम लगातार टेस्ट करवाते रहेंगे। अब टेस्टिंग की फैसिलिटीज़ बढ़ गई हैं तो हम टेस्ट करवा सकते हैं, उनके लगातार हम टेस्ट करवाते रहेंगे ताकि हमें समय पे वो मिल सके।